और आवर बाडी अब जो हमारी बाडी है इसके लिए हमने न्यूटिरिशन तो ले रहे हैं बट हमारी बॉड़िको न्यूटिशन की जरूरत क्यों है जो कार्बो हाइडरेट में ली प्रोवाइड एनर्जी टू आपर बोडी कार्फोडल कोई भी कार्भोहाइटory उंगे वो क्या होंनेंगे हमारी थेंगे थें पर फेड़ा हो फेट वोकुं हम इनर्जी देंगे देंगे थेन पर Milky Way i2 ठेख थे वो ज्यादा उसे गर्मी ज्यादा लगती है So, वो गिव उस वार्म and also gives energy more The fat also gives us energy In fact, the fat gives much more energy as compared to some amount of carbohydrates Carbohydrates जो हमें energy देता है उससे कहीं ज्यादे energy हमें fat देता है So, food containing fat and carbohydrates is also called energy giving food So, fat और जो carbohydrates है उसे क्या कहेंगे energy giving food The protein needed from the growth and repair from the our body and food अबर protein है वो most of the किसके लिए उस किया जदा है protein हमारे लिए बहुत ही ज़रूरत है क्योंकि हमारे जितने भी जारे hormones है हमारे body में जितने भी सारे hormones है इसके अलावा जो हमारे अलग-अलग जो हमारे digestive juice है उसमें सब में क्या होता है protein होता है अगर protein जो हमारे growth के लिए सबसे ज़रूर होता है so protein is for our growth and repair our body कहीं भी वाउट लगा तो क्या करेगा protein उसे ठीक करेगा हमारे जो पूरा cell है cell का उपर का membrane पूरा होता है वो भी protein और lipid का होता है lipid means fat और protein so protein is हमारे growth जो हमारे body growth करती है उसके लिए और repair then carbohydrates and fat for the energy energy giving food and then ये picture is sweet potato, potato, sugar, papaya, melon, mango rice and ये सब कुछ है बाजरा और और सब कुछ they give us carbohydrates most of ली ये सारी छीजे हमने carbohydrates देती है sweet potato, potato वो सारी जो potato में starch बहुत ज़्यादा होता है sugar होती है sugar can में so जिसमें जो मीठा ज्यादा होता है थोड़ा से मीठा नहीं थोड़ा मीठा तो वो सारे सारे carbohydrates होते है so ये सारे rice है melon है mango है maize है इसमें थोड़ी थोड़ी मिठास होती है, that called carbohydrates, then oil, fat, nut, tal, वो सब कुछ है, जो जिसमें से oil बनता है, वो सारे fatty product है, ये सारी fats, then meat, fish, egg, milk, butter, वो सारी हमें protein provide करते है, milk, ghee, butter, meat, ये सारी protein given हमें के देहती है, oil और वो सब कुछ fat होते है, लोग कहते हैं, ज्यादा fat होता है, तो खम करना चाहिए, बिकोसमे 25 ज्यादा होता है, ज्यादा होता है, the meat and milk, what protein लोग करोज कहते है, कि आपको जो लटके, milk कहते है वो बहुत जादा हुआ हटेए-कटे होते है. उनकी body grown, उनकी hormones होते है, वो बहुत अच्छ होता है, वो बह एवन, एग is the best contain of protein, एग जो वाइट पाथ होता है, वो सबसे जयादा protein रखता है. Proteins are often called body building food, जो, हमारा first काउन सा था? Energy giving food, एवन energy giving food काउन से थे है? Carbohydrate and fat. The body building food काउन सा है? Protein. Vitamin helps in providing, protecting our body, keep disease. Vitamin also helps keeping our eyes, bones, teeth and gum healthy. अब vitamin एवो क्या करेंगा? हम सब body को protect करेंगा. किसे? disease से. अगर किसी भी चब कभी आपको कहीं जाओ तो तुम लोगो को vitamin कम होगा, तो क्या होगा? विटामिन कम होगा, तो को disease होगी. First, देख़ो, vitamin कम होगा कि disease नहीं होती. Vitamin की वज़े से जो हमारे hormone है, वो खदम हो जाएगी. जैसे हम कहते हैं कि vitamin D की कमी से हमारे जो bone है, वो weak हो रहे है. Most of the vitamin D की कमी से हमारे warm weak हो रहे है. अब ये bone के, जो weak होने के बाज़े से हमारे bone में egg होना और सब कुछ वो तो होता है होता है. हमारे bone strong होने चाहिए वसे नहीं होता है. इसलिए vitamin D की की रोख कियाते है कि थोड़ी ज़ेट. दूप में बैठो, दूप में बैठके क्या मिलता है? हमें vitamin D मिलता है. So vitamin D is consumed. हमारे body में जो disease होती है, उसे रोखने के लिए vitamins burden. मैंने सिर्फ एक example दिया है as a vitamin D. Vitamin B612 है, B12 है, vitamin B12 है. वो सारे के सारे जो है हमारी body में बहुत जरूरी है. Because of the हर एक vitamin हमारे अलग-अलग body part को डिप्रेशन करता है. आई के लिए vitamin, जैसे कभी तुम लोग ने सुना होगा vitamin E है, हमारे protein content हमारे hair के लिए होते हैं, gums and health vitamins. Vitamins are so different kind of non different name, some name as vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E and vitamin K. So vitamin A, C, D and E and K. ये सारे vitamins है, जो हमें अलग-अलग जगा पर माये जाते हैं, उनके नाम है. There are also a group of vitamin called vitamin B complex, our body needs all type of vitamin. Also vitamin B complex है, ये भी उसका नाम है and then it is also vitamin E, small quantity vitamin A, keep our skin and eyes healthy. Vitamin E के क्या करता है? हमारे skin and eyes को healthy रखता है. Vitamin C helps our body fight against the disease. जो हमारी vitamin C है, वो क्या करता है हमारे? हमें मदद करता है. अगर जो तुम लोग कहीं बीमार पढ़ते हो तो तुम लोगों को संत्रे और नीमभू पानी और व्रसा दिया जाता है. विटामिन C खटे जो सारे fruits होते हैं उसमें सबकुस ज्यादा most of the vitamin C होता है. So, vitamin C in our body वो प्रोवाइड काता है. जब कोई विमार पढ़ता है तो उसे lemon juice और वो सबकुस दिया जाता है. So, vitamin D helps our body use to calcium for the bone and teeth. जैसे मने कहा कि vitamin D नहीं होगा तो हमारे bone break हो रहा है, bone नहीं इतने अचे रहे है, teeth भी इतने अचे रहे है. So, vitamin D is for the bones and teeth. So, vitamin A is the skin and eyes health. Vitamin C for the against fight against disease. Vitamin D is help our body use the calcium and teeth. Food are rich in different vitamins are also. Minerals are needed by the body in small amount, each and essential. So, vitamin A कहां से मिलता है, papaya, carrot, mango, vitamin A में से मिलता है. Vitamin B में के लिए wheat है, rice है, liver है, liver है, liver है, liver कौन से होता है, bacon कहता है इसे भी. Most only meat में पाए जाते हैं, किसी चानवर के जो होते हैं, वो liver होते हैं. Then the orange, guava, green, chilies, tomatoes, ये सारे क्या होते हैं? Vitamin C में बहुत जार रहा होता है. Then the जिसमें प्रोटीन चानवा है, वो ही, milk, butter, fish, egg, वो सारी चीजे. Then the जिसमें प्रोटीन चानवा है. For proper growth of body and maintained good health, some source of the different materials are showing figure. Most of the food items usually have more than one nutrient. You should have noticed there while recording your observation. However, in given raw material, one particular nutrient may be present in a much larger quantity than others. For example, rice have more carbohydrate than nutrients. Such as rice is a carbohydrate rising source of the food. Now look, some of the things that we have to maintain our body. If we have to maintain good health, we need all the things that we need. Because when we take minerals, nutrients, our skin and growth, we need all this. Then most of the items usually have more than one nutrient. If we take eggs, then there is fat, protein, vitamin D, vitamin D. So, there is one thing. There is a lot of things that we get. For rice, for example, there is more carbohydrate than other nutrients. And we have rice as a carbohydrate rise. Now, rice is not only carbohydrate. There is something about it. But the carbohydrate is the most important thing. That is why we also call the carbohydrate rich source of the food. So, about fasting and foods, if we have something, we can add protein, like protein, we can add protein in this part as well. So, also to food, its abundant or any type of protein. मिलती है उसका नाम हम उसके उपर से हमें जो एक्जाम्पल दे रहे है वो मिल सकता है Beside this nutrition our body needs dietary fiber and water. Dietary fiber also known as rough geese. Rough geese is mainly provided by the plant and provide enough food. Who, grain and pulse, potatoes, fresh fruit and vegetable are also source of the rough geese. Rough geese does not provide any nutrient our body but it is essential of component of the our food and add it to bulk. This is help of body to get rid of indigestion food. अब देखो fibers है, dietary fibers है. वो हमारे body में कोई nutrient नहीं है. But वो हमारे body को help करते है for digestion. Digestion करने में help करते हैं जिसकी वजह से जो हमारे खाने हैं, जो हमारा nutrient है हमें ठीक से मिलें. So that source of rough geese do not provide many nutrients to our body but it is essential component for our body. And add to its bulk, this is help our body and rid of indigestion. Indigestion जब होता है तब most of the खाना, so most of the green vegetables आपको कहाने जाते हैं कि खाना चाहिए, वो इसकी वजह से क्यूंकि उसमें fibers ज्यादा होते हैं. Water helps our body to absorb nutrition from the food and also helps the waste of body as urine and sweat. Normally we have most water than our body needs from the liquid we drink and such water, milk and tea in addition, water is most cooked food and let's us see that the other source of provide water in our body. So first, हमने सारी चीज़ हैं, इसमें एक water, fiber के बारे में जाना, fiber हमारी चीज़ को nutrient प्रोइड नहीं करता हैं, पर क्या प्रोइड करता हैं? In digestion करने में, जो digestion होता है, कोई लोग dieting उपर होते हैं, जो खाते नहीं उसमें most of leaf fruit and vegetables दिये जाते हैं, because, क्योंकि उसमें nutrients नहीं होते हैं, उनमें fat नहीं होता है, उसमें protein नहीं होता है, जो आपके body में पहले से है, fat, तो उसमें fat के कुछ नहीं होता है, but digest हो जाता है, because of the fibers, हमें fiber मिल जाते हैं, so ये body होती है, इसलिए, then the water helps the body absorb, हमारे pure of body है, उसमें 75% जितना water, sorry, 65% जितना हमें water चाहिए, अब water है, वो सिर्फ हम drink पानी करने से नहीं मिलते हैं, हम कदेश कॉफी और टी लेते हैं, बाकि हमारे सारे जो food है, इसमें water content ज्यादा मिलता है हमें, so हमें water, either जो हमारा sweat है, हमारा urine है, ये भी सारे water की तरह हम remove करते हैं, most of the, सारे nutrient क्या करते हैं, water के अंदर absorb हो जाते है, water के अंदर चले जाते हैं, अब water है, जहाँ जहाँ जाएगा हमारी बोड़ी में, वहाँ वहाँ हमें nutrient मिलता जाएगा, so we come the water, हमें water के वज़े से हमें पूरी बोड़ी में मिलता है, तो water हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है, तो हमने protein के बारे में, carbohydrate के गारे में, क्यों य हमने nutrient के बारे में जाना कि इतने nutrients होते हैं, फिर हमने जाना कि वह कहां से मिलते हैं, then हमने किया कि वह हमें important cure, इसकी उपर से हमें पता चलता है, कि बोड़ी में हमें क्या लेना चाहिए, जिसकी वज़े से हमें disease ना और हमारी जो बोड़ी है वह ग्रोथ अच्छी करें, ज उसका answer, second chapter में दिया गया है, so have a nice day, पता ही चलेगा, अब वीडियो बंद होने वाले है, so goodbye, and read आपको लिखना है, कि vitamins A, B, C, D है, वो कहां यूज होता है, वो एक homework में देना है, homework, कौन से जो carbohydrate है, तो वो उसे क्या कहलता है, उसकी एक chart बनाना है पूरा, और उसे homework में देन You know, homework में देना, OK